अध्याय 15, घन और घनाब, क्यूब एंड क्यूबोईड, हम अपने आसपास कई वस्तुएं देखते हैं, जैसे किताब, पैन, पैंसिल, रबर, आदी, इन ठोस आकारों में, यानि त्रीवीमी आकार, जिने हम 3D आकार भी कहते हैं, हम 2D आकरितियां कहते हैं, जैसे त्रीवीमी वस्तुओं के फलक, प्रिस्ट, किनारे, और शिर्ष, द्रीवीमी आकरितियों के सयोजन से बनते हैं, अब हम 3D वस्तुओं जैसे घन, घनाप के प्रिस्टी छेत्रफल और आयतन का पता करेंगे, इसके लिए हम 2D आकरितियों वह उनके छेत्रफल की अवधारना का उप्योग करेंगे, त्रीवीमी आकारों का चित्रण, हम दिवीमी आकरितियों त्रिभूज, चतुरभूज, एवं वृत आदी का चित्रण सही सही माप के साथ कागज़ पर कर सकते हैं, क्या त्रीवीमी आकारों का भी चित्रण कागज़ पर सही सही माप के साथ किया जा सकता हैं, घन याने की 6 वर्गाकार फलकों से घिरी हुई बन आकरिति, जिसकी 8 शिर्ष और 12 कोरे होती हैं, यदि घन के वर्गाकार प्रिष्ट की भुजा की लंबाई ए है, तो वर्गाकार प्रिष्ट का चेत्रफल एका वर्ग होगा, तब घन के सभी वर्गाकार प्रिष्टों के चेत्रफल को जोड़ कर हम घन का संपूर्ण प्रिष्टी चेत्रफल ग्याद कर सकते हैं, याने की एका वर्ग धन एका वर्ग धन एका वर्ग धन एका वर्ग धन एका वर्ग बराबर छे एका वर्ग चलिए अब हम एक घना का डिब्बे को लेकर खोलते हैं और देखते हैं कि यह डिब्बा कैसे बना देखिए यह मुड़ा पहला फलक उसके बाद तीसरा और चौथा और अंत में पाँचवा और छटवा अब यह बन गया घन अब हम देखते हैं कि क्या ये सभी प्रिष्ट समान माप के हैं देखिए सभी प्रिष्टों का माप समान है अर्थार घन के सभी प्रिष्ट सर्वांगसम है करके देखें पहला गते की एक शेट ले उससे 8 सेंटीमिटर भुजा वाला एक घन के आकार का डिब्बा बनाए जिसकी प्रतेग भुजा की लंबाई 8 सेंटीमिटर हो दूसरा घन की कोर की लंबाई 4 सेंटीमिटर है उसका संपूर प्रिष्टी शेत्र फल कितना गुना बढ़ जाएगा जब इसकी कोर की लंबाई 8 सेंटीमिटर कर दी जाए घनाब याने की 6 आयताकार फलकों से घिरी हुई बन आकरिती जिसकी 12 कोरें और 8 शीष होते हैं इसकी आमने सामने की फलकें बराबर होती हैं घनाब की लंबाई L, चड़ाई B और उंचाई H ले लेते हैं चलिए अब हम घनाब को खोल कर देखते हैं हमें इस प्रकार का प्रिष्ठी जाल दिखाई देगा चुकि प्रतेख प्रिष्ठ आयताकार हैं अता उनके आमने सामने की भुजाएं समान माप की होंगी अब हम प्रतेख प्रिष्ठ का च्छेत्रफल ग्याद करने के लिए एक सायनी बनाते हैं फलक दो और चार की भुजाओं की मापे हैं L व बी तो उनमें प्रतेख का च्छेत्रफल होगा L गुणित बी फलक एक और तीन की भुजाओं की मापे हैं L और H तो इनका प्रत्यक का छेत्रफल होगा L गुनित H इसी प्रकार फलक पांच और छे के भुजाओं की मापे हैं B और H तो इनका प्रत्यक का छेत्रफल होगा B गुनित H अब हम घनाप का संपून प्रिष्ठी चेत्रफल ग्याद कर सकते हैं चलिए देखते हैं घनाप का संपून प्रिष्ठी चेत्रफल इसके लिए हमें सभी प्रिष्ठों के चेत्रफलों को जोड़ना होगा घनाप का संपून प्रिष्ठी चेत्रफल बराबर होगा दो गुनित L गुनित B धन दो गुनित H गुनित B धन दो गुनित H गुनित L इसे हम लिख सकते हैं दो गुनित कोश्टक में L गुनित B धन H गुनित B धन H गुनित L